भारत ने अमेरिका की रूसी सरकारी मीडिया नेटवर्क पर प्रतिबंध की मांग को खारच कर दिया है। दरसल अमेरिका रूसी सरकारी मीडिया नेटवर्क आर्टी पर वैश्विक स्तर पर प्रतिबंध लगाने और उसे ब्लॉक करने की कोशिश कर रहा है। और इसी सिलसिले में अमेरिका ने भारत से भी इस नैट्वर्क को बैन करने को कहा था अब भारती अधिकारियों ने कहा है कि रूसी सरकारी मीडिया आर्टी उनके खिलाफ प्रतिबंधों पर भारत के लिए प्रासंगिक नहीं है दहिंडू की रपोर्ट के अनुसार 13 सतंबर को अमेरिकी विदेश मंतरी एंटेनी ब्लिंकिन ने आर्टी के खिलाफ और प्रतिबंधों की घोशना की अमेरिका ने दावा किया की आर्टी मीडिया समू रूस की खूफिया तंत्र का एक अंग है और इसी आधार पर वो इनमें आर्टी की मान्यता रद्द करने से लेकर उनके पत्रकारों को विदेशी मिशन अधिनियम के तहट नामित कर रहे थे और भारत से भी ऐसा ही करने की मांग की थी लेकिन भारत ने अमेरिकी मांगों को अंसुना कर दिया था उदर आर्टी और रूसी विदेश मंत्राले ने अमेरिका के इस आरोप का खंडन किया है और इसका जवाब देते हुए आर्टी के एक सीनियर एडिटर ने अमेरिकी सरकार पर पागलपन और किसी भी वास्तविक असहमती पूर्ण आवाज से भयबीत होने का आरोप लगाय अमेरिकी विदेश विभाग ने कहा कि उसने युनाइटेट किंग्डम और कैनेडा के साथ मिलकर जॉइंट डिप्लोमाटिक कैम्पेइन को शुरू किया है तकि आर्टी और रूसी दुष प्रचार और गुप्त प्रभाव के अन्य तंत्र द्वारा उत्पन खत्रे से नि केंपियन बताता है उसके साथ कैनेडा भी शामिल है जो दूसरे देशों के दूतावासों पर हिंसक हमले को अभी व्यक्ति की स्वत अंत्रता बताता है लेकिन दूसरे देशों की स्वत अंत्रता की परवाद नहीं करता आपको बता दे कि रूस और फ्रांस में भारत के कि वो अभी व्यक्ति की स्वात अंतरता का समर्थन करती है। इस वीडियो पर आपकी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और सब्सक्राइब कीजे न्यूस कनेक्ट। देश दुनिया के हर बड़ी खबर देखिए अर घंटे नई खबर के साथ सिर्फ आपके अपने चैनल न्यूस कनेक्ट पर News Connect यानि खबरों से आपका Connect News Connect को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि आप रहें हर वक्त हर खबर से अपडेटेड